हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं फॉर engineering mathematics बीएससी। अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर Mathematics पूछा जाता है, हमारा चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। सुन, आज मैं आपके सामने non homogeneous Fredholm integral equation जो होती है उसको हम कैसे सॉल्व करते हैं। सुन, यहाँ भी eigen value and eigen function का कंसेप्ट आता है जिसको मैं आपके सामने डिस्कस करूंगा। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट में Volterra integral equation and resolvent kernel और बहुत सारी चीजें हैं जिसको हम आगे अपकमिंग क्लासेस में लेने वाले हैं। पर सुन, अगर आपको बेसिक्स नहीं पता है integral equation का, कि सर कुछ पता ही नहीं है, आप ये वाली क्लास कहाँ से समझेंगे, तो यार इससे पहले मेरे जो वीडियोस हैं लगभग चार पांच वीडियोस मैं अपलोड कर चुका हूँ, आई पे जाके देख सकते हैं ताकि ये समझने में आपको दिक्कत ना आए। सुन, मैंने जो Homogeneous Fredholm integral equation है उसको भी मैंने इससे पहले समझाया, तो वो भी देख लीजिए, एंड नॉन होमोजीनियस के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो सुन देखिए, सो सुन बात करेंगे कि अगर हमारे पास इस टाइप की कोई भी इक्वेशन दे रखी है, जैसे हमारे पास दो बार y आ रहा है और एक यहाँ पे फंक्शन आता है और ये फंक्शन अगर नॉन जीरो है तो ऐसे केसेस में ये इक्वेशन जो कहलाती है ये non homogeneous Fredholm integral equation कहलाती है, जहां पर इसकी जो अपर लिमिट है वो हमारे पास कांस्टेंट होती है तो ये फ्रेडहोल्म होती है, अगर अपर लिमिट वेरिएबल होती है तो वो वोल्टेरा होती है। खैर हम अभी यहाँ पे फ्रेडहोल्म पढ़ रहे हैं। प्लस यहाँ पे जो हमारे पास जो कर्नल है वो भी हमारे पास क्या आना चाहिए, सुन डीजनरेट होना चाहिए। तो इसको हम बहुत इजीली यहाँ पे सॉल्व कर सकते हैं। जैसे हम आपके सामने एक एग्जांपल लेते हैं कि यार ये क्वेश्चन दे रखा है और आपसे पूछा जा रहा है कि भैया इसको कैसे सॉल्व करेंगे, जैसे हमने होमोजीनियस में किया वैसे ही करेंगे, नया कुछ भी जादू करने की जरूरत नहीं है। तो यार ई की पावर एक्स प्लस लेमड़ा, इसको यहाँ पे टू ई की पावर एक्स को कॉमन निकाल दीजिए, तो मैं टू ई की पावर एक्स को कॉमन, क्योंकि ये तो हमारे पास इंटीग्रेशन जो हो रहा है वो टी के रेस्पेक्ट में हो रहा है ना, तो ई की पावर एक्स जो है वो तो हमारे पास कॉन्स्टेंट है, है ना, क्योंकि इंटीग्रेशन टी के रेस्पेक्ट में तो बाहर निकाल लेंगे, है ना, ये आ जाएगा। सुन, इसको हम सी मानते हैं, याद है ना, तो ये आएगा y x is equal to e की power x plus two lambda e की पावर एक्स। अब कुछ बच्चों के मन में सवाल उठता है कि सर जो Fredholm Integral Equation होता है उसको लेबनिज से भी तो कर सकते हैं, लाप्लास ट्रांसफॉर्म से भी तो कर सकते हैं, तो भैया इसको नहीं कर सकते आप। यही एक तरीका है जिससे हम इस टाइप के integral equation को सॉल्व कर सकते हैं फ्रेडहोल्म में, है ना, कंफ्यूज नहीं होना है, है ना, क्योंकि नेक्स्ट जब मैं आपके सामने वीडियो अपलोड करूंगा वोल्टेरा में तो वहां पे मैं लाप्लास ट्रांसफॉर्म पे भी वीडियो अपलोड कर चुका हूं, है ना, क्योंकि जब मैंने लाप्लास पढ़ाया था तब मैंने बताया था कि कैसे हम वोल्टेरा integral equation को लाप्लास से सॉल्व करते हैं, है ना। उसके बाद हम उसको रिजोल्वेंट से भी कर सकते हैं, बहुत सारे मेथड होते हैं उसको सॉल्व करने पर। यहाँ पे इसका एक ही मेथड है जो कि ये है। सुन, सी जो होता है वो हमारे पास यहाँ पे क्या होगा, here c is equal to zero to one e की power t y t d t हो जाएगा। बेटा यहाँ पे इसकी वैल्यू पुट करेंगे तो यार जीरो टू वन ई की पावर टी, बेटा यहाँ पे टी रखेंगे ना, वाई ये वाई एक्स है तो टी क्या हो जाएगा, ई की power t plus two lambda e की power t c d t हो जाएगा। भैया ये अंदर जाएगा तो यार ये आएगा हमारे पास जीरो टू वन, ई की पावर टी को कॉमन निकालेंगे तो ई की power two t one plus ये आएगा two lambda c into d t हो जाएगा। बेटा कॉन्स्टेंट बाहर निकाल दो तो ये आएगा one plus two lambda c बाहर आएगा। बेटा इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो ई की power two t upon two जीरो टू वन हो जाएगा, तो ये आएगा c one plus two lambda c and then इसका करेंगे तो ये आएगा ई की power two minus one upon two आ जाएगा, राइट। अब सुनिए यहाँ पे क्या करेंगे हम सी की वैल्यू निकालेंगे, राइट। तो सी की वैल्यू कैसे निकालते हैं, ये अंदर गया तो सुनिए आएगा हमारे पास e square minus one upon two and जब इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो बेटा टू से टू कैंसिल हो जाएगा, तो ये आएगा lambda and c e square minus one आएगा। सुनिए इसकी वैल्यू उधर ले लीजिए आप, तो c minus lambda c e square minus one is equal to e square minus one upon two. बेटा यहाँ पे क्या करेंगे हम सी को कॉमन निकालेंगे, जब सी को कॉमन निकालेंगे तो यहाँ से हमारे पास इसकी वैल्यू आएगी one minus lambda e square minus one is equal to e square minus one upon two. तो यार सी की जो वैल्यू आएगी वो आएगी हमारे पास e square minus one upon two one minus lambda e square minus one आएगा। सो ये हमारे पास सी की वैल्यू आ जाएगी और इस सी की वैल्यू को उठा के आप यहाँ रखेंगे तो हमारे पास जो आंसर आएगा वो क्या आएगा भैया, y x is equal to e की पावर x plus, इसमें यहाँ पे सी की वैल्यू रखेंगे तो ये टू से टू तो हमारे पास कैंसिल हो जाएगा, तो ये आएगा लैम्बडा ई की power x into e square minus one upon one minus lambda e square minus one. इसमें ये हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा, इसका सॉल्यूशन आएगा, राइट। तो इस तरह से करता है। सुन जब हम बात करते हैं होमोजीनियस के बारे में तो वहां पे हमारे पास क्या आता है, लैम्बडा की वैल्यू आती है, फिर उस लैम्बडा की वैल्यू को हम पुट करते हैं तो वहां पे हमारे पास क्या आता है, सुन आइगन फंक्शन आता है। पर जब ऐसा केसेस होता है तो यहाँ पर हम इस तरह से इसको सॉल्व करते हैं। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन बड़े एग्जाम में पूछे जाते हैं कि y x is equal to cos x plus lambda zero to pi sine x minus t y t d t. तो सुन ऐसे क्वेश्चन को हम क्या करेंगे, ध्यान दीजिएगा जब भी आप इसको सॉल्व करें तो यार सबसे पहले मैं यहाँ पे क्या करूंगा, y x is equal to ये आएगा हमारे पास cos x plus lambda zero to pi sine A minus B का फार्मूला, तो ये आएगा sine A cos B minus cos A sine B and सुन ये हमारे पास वाई टी डी टी आ जाएगा। इसको जब आप अलग अलग करेंगे तो यार y x is equal to ये आएगा कॉस एक्स प्लस लेमड़ा, बट यहाँ साइन एक्स कॉमन ले लिया तो ये आएगा zero to pi cos t d t आ जाएगा माइनस, सुन यहाँ से हम कॉस एक्स को कॉमन निकाल रहे हैं तो यार ये आएगा हमारे पास zero to pi sine t y t d t आ जाएगा, है ना। सुन यहाँ भी हमारे पास वाई टी डी टी लिखना मैं भूल गया, है ना, तो मैं थोड़ा सा लिख देता हूँ। सुनिए जब इसको अंदर करेंगे तो यार ये हमारे पास आएगा जीरो टू पाई और ये आएगा cos t y t d t आएगा, राइट। ये हमारे पास यहाँ पे क्या आएगी, इसकी वैल्यू आएगी। नाउ अब हम क्या करेंगे, सुन ये जो है ये वाला और ये वाला इसको सी वन सी टू मान लेंगे, है ना। तो y x is equal to ये आएगा हमारे पास cos x plus lambda sine x c one and minus lambda cos x c two आ जाएगा। नाउ अब सी वन की वैल्यू की बात करते हैं तो बेटा जो सी वन आएगा वो हमारे पास क्या आएगा, वो आ रहा है बेटा जीरो टू पाई, है ना, और ये आ रहा है हमारे पास कॉस टी Y t d t, right, ये वैल्यू आएगी हमारे पास। पर हम जानते हैं कि वाई हमारे पास ये, तो वाई टी हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा सुन, जीरो टू पाई ये आएगा कॉस टी और वाई टी, तो बेटा ये भी हमारे पास आएगा कॉस टी प्लस लेमड़ा, यहाँ पे हमारे पास आएगा sine t C one minus lambda cos t C two and d t आ जाएगा, राइट। ये हमारे पास यहाँ पे क्या आएगी, इसकी वैल्यू आएगी। बेटा जब अंदर लेके जाएंगे तो C one is equal to ये आएगा जीरो टू पाई, यहाँ से हमारे पास इसकी वैल्यू हो जाएगी कॉस स्क्वायर और ये आएगा, ये भी हमारे पास कॉस स्क्वायर ही हो रहा है, है ना। तो सुनिए मैं लिख देता हूँ one minus lambda C two और ये आएगा हमारे पास cos square t d t आ जाएगा, राइट। एंड इसमें जब इसकी बात करेंगे यहाँ पे तो ये आएगा हमारे पास plus zero to pi and lambda यहाँ पे आ रहा है C one sine t cos t d t आ जाएगा, राइट। ये हमारे पास यहाँ पे इसकी वैल्यू आएगी। इसमें क्या करते हैं, इसको दो से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई डिवाइड कर लेता हूँ, है ना। इसको दो से मैं ऊपर नीचे मल्टीप्लाई डिवाइड करूंगा तो सुनिए आएगा two sine t cos t, है ना। और जब इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो यार ये हमारे पास आ जाएगा sine two t upon two आएगा, राइट। ये हमारे पास यहाँ पे इसकी वैल्यू आएगी, है ना, ठीक है। जब इसको करेंगे तो ये आएगा। इसमें यहाँ पे इसकी बात करें तो कोस स्क्वायर टी का इंटीग्रेशन, देखो आपको ध्यान देने की जरूरत, मैं दोनों का इंटीग्रेशन अलग अलग समझा देता हूँ यहाँ पे, है ना, ताकि आपको समझ में आए। सुन इसका इंटीग्रेशन पहले कर लेते हैं ना, इसका इंटीग्रेशन मैं यहाँ पे करके बताता हूँ ना, पहले इसको निपट लेते हैं। तो सुन यहाँ पे आएगा sine two t d t और sine two t d t में इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो सुनिए आएगा माइनस का cos two t upon two, limit zero से पाई आ जाएगा। बेटा ये टू बाहर आएगा तो माइनस का वन बाय फोर, जब पाई रखेंगे तो बेटा कॉस टू पाई वन होता है, माइनस कॉस जीरो भी वन होता है, तो बेटा यहाँ से हमारे पास इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो भैया इसका जो इंटीग्रेशन होगा वो हमारे पास क्या आ जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब हम इसकी बात करते हैं, इसमें जब इसकी बात करेंगे तो यार यहाँ से हमारे पास क्या आएगा, अगर हम बात करें कॉस स्क्वायर टी के बारे में तो कॉस स्क्वायर टी को हम क्या लिख सकते हैं, सुन वन प्लस, सुन कॉस स्क्वायर टी को हम क्या लिख सकते हैं, one plus cos two t upon two, right, and ये आएगा हमारे पास जीरो से पाई डी टी, है ना। भैया ये तो कांस्टेंट है, इंटीग्रेशन तो इसी का होगा, मैं सीधा यहाँ बता रहा हूँ करके ताकि टाइम नहीं खराब हो आपका। सुन वन बाई टू बेटा इसका इंटीग्रेशन टी हो जाएगा और कॉस टू टी का इंटीग्रेशन जो होगा वो हमारे पास sine two t upon two आएगा, जीरो से पाई, जब पाई रखेंगे तब भी जीरो आएगा, जीरो पे जीरो आएगा, खाली ये वैल्यू आएगी हमारे पास, है ना। तो वन बाई टू बेटा जब इसकी रखेंगे तो ये पाई आएगा, है ना, जीरो पे तो जीरो आएगा, खाली ये वैल्यू आएगी हमारे पास, है ना। तो यार यहाँ से हमारे पास इसकी वैल्यू जो आएगी वो क्या आएगी, पाई बाय टू आ जाएगी। तो यार मैं आपको बता रहा हूँ सीधा, है ना, क्योंकि इतना टाइम हम यहाँ पे खराब नहीं कर सकते। तो सुन यहाँ से हमारे पास इसकी वैल्यू आएगी C one and one minus lambda C two, भैया इसकी जो वैल्यू आएगी वो हमारे पास क्या आएगी, पाई बाय टू आ जाएगी। ना इस इक्वेशन को इधर ले लीजिए, तो सुन यहाँ पे हमारे पास आएगा सी वन एंड सुन यहाँ पे हमारे पास इसकी जो वैल्यू आएगी माइनस, तो ये प्लस आएगा lambda pi by two C two is equal to one. एक इक्वेशन हमारे पास यहाँ पे ये मिल जाएगी आपके पास, क्लियर है। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं सी टू के बारे में, राइट। अब सुन यहाँ पे क्या करते हैं, हम सी टू की वैल्यू निकालते हैं। सुन यहाँ पे जो वन आएगा इसकी जगह हमारे पास यहाँ पे पाई बाय टू आ जाएगा, राइट। सुन अब नेक्स्ट बात करते हैं सी टू के बारे में। तो यार सी टू हमारे पास एग्जैक्टली क्या आ रहा है, तो यार सी टू को हमने क्या अज्यूम किया था, अगर आप देखेंगे यहाँ पे तो यार सी टू हमारे पास यहाँ था sine t y t d t, है ना, दिख रहा है भैया ये सी टू है हमारे पास, है ना। तो यार सी टू हम क्या लेंगे यहाँ पे, सी टू हमारे पास दे रखा है जीरो टू पाई एंड ये आएगा sine t y t d t आएगा। भैया ये समझ रहे हो, है ना, ये वैल्यू आएगी हमारे पास, है ना। अब हम क्या करते हैं बेटा, वाई टी की वैल्यू रख दो यहाँ पे, ये वाई रह गया, इसको टी करके रख दो, है ना। तो c two is equal to ये आएगा zero to pi and sine t, बेटा यहाँ पे वाई टी रखेंगे तो यार भैया ये आएगा हमारे पास cos t and plus lambda sine t and c one minus lambda, ये हमारे पास आएगा cos t and c two d t, right. ये हमारे पास वैल्यू आएगी बेटा। यहाँ पे हमारे पास आएगा साइन टी कॉस टी और ये कॉस टी, तो एक काम करते हैं इन दोनों को एक साथ लिख लेते हैं। तो c two is equal to zero to pi, बेटा यहाँ से हमारे पास इसकी जो वैल्यू आएगी one minus lambda c two, ये आएगा sine t cos t and सुन यहाँ से हमारे पास इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे तो लेमड़ा सी वन ये आएगा sine square t and d t. और सुन अभी मैंने आपके सामने बताया था इस वाले केस के अंदर ना कि जब भी sine t cos t multiply में होता तो जीरो से पाई में इसका इंटीग्रेशन हमेशा क्या होता भैया, जीरो होता। तो भैया यहाँ पे इसका जो इंटीग्रेशन होगा वो हमारे पास क्या जाएगा, जीरो हो जाएगा, राइट। ये आपको ध्यान देने की जरूरत है बेटा। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसकी वैल्यू निकालेंगे तो सी टू एंड ये हमारे पास लेमड़ा सी वन बाहर आ जाएगा जीरो से पाई, बेटा इसका इंटीग्रेशन क्या होता है one minus cos two t upon two and d t आ जाएगा, राइट। जब इसको सॉल्व करेंगे तो सुनिए आएगा lambda c one upon two, बेटा इसका इंटीग्रेशन करेंगे टी और कॉस टू टी का इंटीग्रेशन हो जाएगा sine two t upon two zero से पाई। जब आप पाई जीरो रखेंगे तो भैया ये जो साइन होगा ये तो हमारे पास क्या कर देगा, जीरो कर देगा, तो पाई सिर्फ हम यहाँ रखेंगे। तो सुन जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा c two is equal to lambda c one by two into pi आ जाएगा। तो देखो यहाँ पे हमारे पास एक इक्वेशन ये आ गई, एक इक्वेशन ये आ गई। सुन इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करके यहाँ पे c one and c two की वैल्यू निकाल देंगे, राइट। और ये सी वन सी टू उठा के क्या रख देंगे भैया, इसमें रख देंगे ना, ये दिख रहा है ये हमारे पास आंसर है ना भैया, यहाँ पे रखना आपका आंसर आ जाएगा, क्लियर है। अब हम क्या करेंगे सुन इन दोनों इक्वेशन में से सॉल्व करेंगे और यहां से मैं C2 की वैल्यू उठा के यहां रख देता हूं, राइट। तो जब मैं C2 की वैल्यू उठा के यहां रखूंगा तो यार भैया ये क्या आएगा c1 plus lambda pi by two and सुन जो C2 आएगा वो हमारे पास यहाँ पे आएगा सुन lambda c one upon two pi is equal to pi by two आ रहा है। सुन ये हमारे पास इसकी वैल्यू आ जाएगी। सुन सी वन कॉमन आ रहा है यहाँ पे आप देखेंगे तो यार ये आएगा वन प्लस यहाँ पे हमारे पास pi square by four and lambda is equal to pi by two आएगा, लेमड़ा स्क्वायर भी आएगा सुन यहाँ पे, है ना। तो सुन यहाँ से हमारे पास सी वन की जो वैल्यू आएगी वो आएगी हमारे पास pi by two upon one plus pi square lambda square by four आएगा। अब सुन यहाँ पे क्या करते हैं हम इसका फोर का एलसीएम लेते हैं उसको सिंप्लीफाई करेंगे तो यार ये आएगा हमारे पास two pi upon four plus lambda square pi square आएगा। सुन ये सी वन की वैल्यू उठा के जब यहाँ रखेंगे तो c two is equal to ये आएगा lambda by two pi and बेटा यहाँ पे हमारे पास इसकी जो वैल्यू आ जाएगी वो आएगी two pi upon four plus lambda square pi square आ जाएगा, राइट। अब सुन क्या करेंगे आप देखेंगे टू से टू तो कैंसिल हो रहा है तो c two is equal to हमारे पास ये आएगा lambda pi square upon four plus lambda square pi square आएगा। सुन ये हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा सी टू आ जाएगा। सुन ये c one and c two की वैल्यू उठा के यहाँ रख दीजिए तो इसका जो फाइनल सोल्यूशन आएगा वो हमारे पास क्या आएगा सुन y x is equal to यहाँ से रख रहा हूँ मैं सुन इसकी वैल्यू है ना, तो y x is equal to ये आएगा हमारे पास कॉस एक्स सुन lambda सी वन की वैल्यू हमारे पास ये आ रही है two pi upon four plus lambda square pi square sine x, है ना, एंड सी टू की वैल्यू हमारे पास आएगी माइनस का लेमड़ा, ये आएगा हमारे पास इसकी वैल्यू, है ना, तो ये लेमड़ा ऑलरेडी यहाँ पे रहेगा और यहाँ पे भी लेमड़ा था, तो सुन यहाँ पे हमारे पास इसकी तो वैल्यू आएगी, तो ये लेमड़ा स्क्वायर हो जाएगा and pi square and four upon lambda square pi square and यहाँ पे आएगा कॉस एक्स, है ना। अब चाहो तो इसकी वैल्यू आप सॉल्व कर दीजिए, है ना, तो कॉस एक्स आएगा प्लस सुन यहाँ से हम देख रहे हैं तो एक हमारे पास कॉमन आ रहा है लेमड़ा और यहाँ से हमारे पास एक पाई कॉमन आ रहा है upon four plus lambda square pi square बाहर आ जाएगा। तो सुन यहाँ से हमारे पास आएगा वैल्यू इसकी टू साइन एक्स माइनस, सुन यहाँ पे पाई भी एक कॉमन आ गया और लेमड़ा, तो एक लेमड़ा पाई रह जाएगा, तो लेमड़ा पाई कॉस एक्स आएगा। तो सुन ये हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा, इसका सॉल्यूशन आएगा। तो इस तरह से इसको हम बहुत ईजिली सॉल्व कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए आप यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि सुन one plus zero to one, one plus e की पावर एक्स ई की power t y t d t. तो यार कैसे इसको सॉल्व करेंगे, तो यार ये आएगा y x is equal to one plus बेटा ये आएगा zero to one y t d t आ जाएगा एंड प्लस सुन यहाँ पे ई की पावर एक्स कॉमन निकालेंगे तो ये आएगा ई की power t y t d t आएगा। सुन यहाँ पे लेमड़ा दे नहीं रखा तो लेमड़ा को हम यहाँ पे वन ले लेंगे। लेमड़ा क्या होता है, इंटीग्रेशन का कोफिशिएंट होता है ना, तो लेमड़ा हमारे पास यहाँ पे वन दे रखा है ना, तो लेमड़ा वन दे रखा है, सी वन सी टू आ जाएगा तो फिर तो हमारे पास सीधा सोल्यूशन आ जाएगा, राइट। तो कभी आपको लेमड़ा नहीं दे रखा है तो आपको ये लेमड़ा की वैल्यू वन है तो ये अपना बाय डिफॉल्ट आ जाएगा, आपको उसका दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। क्लियर, आगे बढ़ते हैं सुन। सो यार y x is equal to ये आएगा one plus c one plus e की पावर एक्स सी टू आ जाएगा। अगर हम बात करें यहाँ पे इसके सी वन सी टू के बारे में तो बेटा जो सी वन आएगा वो आएगा zero to one y t d t, है ना। तो बेटा ये वाई तो हमारे पास दे रखा है, तो सी वन हमारे पास आएगा zero to one, one plus c one e की power t c two plus आएगा, है ना, डी टी आ जाएगा, राइट। अब इसको सॉल्व करेंगे तो ये आएगा सी वन, बेटा इसका इंटीग्रेशन करेंगे t and plus c one t plus e की power t c two zero to one आ जाएगा। बेटा इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे वन रखेंगे तो one plus c one plus यहाँ पे आ जाएगा ई की power one c two minus इसमें जीरो रखेंगे जीरो जीरो एंड ये हमारे पास सी टू हो जाएगा, राइट। ये हमारे पास यहाँ पे क्या आएगी, इसकी वैल्यू आ जाएगी। नाउ इसमें यहाँ पे क्या करेंगे, c one is equal to one plus c one plus यहाँ सी टू कॉमन निकालेंगे तो e minus one c two हो जाएगा। बेटा क्या करो इसको इधर ले लो आप, तो वैसे भी सी वन सी वन हमारे पास यहाँ पे क्या रहा भैया, कैंसिल हो रहा। आप देखेंगे तो ये सी वन से सी वन कैंसिल हो गया, तो सुन सी टू की वैल्यू हमारे पास क्या है, वन इधर आएगा तो minus one upon e minus one इसके सी टू की वैल्यू आ जाएगी। नाउ आगे बढ़ते हैं, सो नेक्स्ट बात करेंगे अब हमारे पास यहाँ पे सी वन सी टू के बारे में। तो सुन सी टू हम क्या करेंगे यहाँ पे, उसके लिए हम बात करेंगे सी टू को हमने ये एज्यूम किया है तो ये आएगा हमारे पास जीरो टू वन ई की power t y t d t आ रहा है। तो बेटा वाई टी हमारे पास ये, तो यार ये आएगा c two zero to one e की पावर टी, बेटा ये आएगा वन प्लस C one plus e की power t C two d t हो जाएगा। बेटा ये आएगा सी टू, जब इसको अंदर लेके जाएंगे तो ये आएगा ई की power t one plus C one and plus e की power two t C two हो जाएगा एंड ये हमारे पास डी टी हो जाएगा। नाउ जब इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो बेटा ये आएगा सी टू, इसका इंटीग्रेशन तो वन प्लस सी वन तो कांस्टेंट है, बेटा ये आएगा ई की power t and C two, बेटा ये आएगा ई की power two t upon two हो जाएगा, है ना। और लिमिट यहाँ पे रख देंगे भैया जीरो से वन, तो यार C two is equal to बेटा जब इसकी लिमिट रखेंगे तो one plus C one e, ये ई आ जाएगा एंड जब यहाँ भी लिमिट रखेंगे तो बेटा ये आएगा C two e square upon two minus, बेटा यहाँ रखेंगे जीरो तो ये आएगा हमारे पास one plus C one and इसमें यहाँ जीरो रखेंगे तो माइनस का सी टू बाय टू आ जाएगा, राइट। ये हमारे पास यहाँ पे इसकी वैल्यू आ जाएगी। तो इसमें यहाँ से हमारे पास इसकी जो वैल्यू आएगी वो सी टू आ जाएगी। और यहाँ पे आप देखेंगे तो one plus C one common आ रहा है, तो बेटा one plus C one common आ रहा है तो ये आएगा वन प्लस सी वन और ये आ जाएगा हमारे पास e minus one, right. And इसमें यहाँ से हमारे पास C two by two common आ रहा है ना, तो बेटा ये आएगा हमारे पास सी टू बाई टू, तो बेटा यह आएगा ई स्क्वायर माइनस वन आ जाएगा, है ना, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास ई स्क्वायर है और यहाँ पे माइनस वन आ जाएगा। नाउ बेटा इस सी टू को आप इधर ले लीजिए, तो इसको इधर लेंगे तो सी टू मैं इधर लेके आ रहा, तो बेटा सी टू कॉमन आएगा तो one minus one by two e square minus one आएगा is equal to one plus C one, बेटा ये हमारे पास ई माइनस वन आ जाएगा। अब इस यहाँ पे सी टू है वहाँ पे हम वैल्यू पुट कर देते हैं ना, तो सी टू की जो वैल्यू आ रही है वो हमारे पास कितनी आ रही है, minus one e minus one आ रहा है ना। तो बेटा ये ये वाली जो टर्म है ध्यान दीजिएगा बेटा, ये वाली जो टर्म है ना one plus C one upon e minus one, इसको मैं इधर रखता हूँ इज इक्वल टू ये जो सी टू है इसकी वैल्यू मैं रख देता हूँ one upon e minus one and ये आएगा one minus one by two, बेटा इसको लिखेंगे e minus one into e plus one, right. जब इसको अंदर की तरफ लूंगा मैं तो यार ये आएगा हमारे पास one plus C one and इसमें यहाँ पे हमारे पास इसकी value e minus one is equal to बेटा अंदर गया तो ये आएगा माइनस ई माइनस, इसमें अब minus one by e minus one अंदर की तरफ जाएगा तो ई माइनस वन से e minus one cancel, minus minus plus, तो ये आएगा बेटा e plus one by two आ जाएगा। नाउ अब हम क्या करेंगे सुन, या तो इस ई माइनस वन से डिवाइड कर दीजिए, क्लियर है। तो यार ये आएगा हमारे पास one plus C one is equal to इस ई माइनस वन को डिवाइड करेंगे तो बेटा ये आएगा ई माइनस वन का होल स्क्वायर प्लस ये आएगा e plus one upon two e minus one आएगा। बेटा इस वन को उधर लेके जाइए तो C one is equal to ये आएगा माइनस ई माइनस वन का whole square plus e plus one upon two e minus one, है ना। एंड सुन ये वन उधर गया तो माइनस वन हो जाएगा। सुन ये हमारे पास यहाँ पे क्या जाएगा सी टू की वैल्यू हो जाएगी। सुन ये सी वन एंड ये सी टू इसको उठा के हम कहाँ रख देंगे, यहाँ रख देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। तो सुन जैसे मैं इसकी वैल्यू पुट करूंगा तो हमारा जो आंसर आएगा वो क्या आएगा बेटा y x is equal to one plus, जैसे वन प्लस करेंगे सी वन में ना, तो बेटा ये माइनस वन से वन क्या आ जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। तो हमारे पास जो वैल्यू आएगी मैं सीधा कैंसिल ही कर देता हूँ, बीमारी खत्म, है ना। तो यार ये हमारे पास आएगा minus one e minus one का होल स्क्वायर प्लस ये आएगा e plus one upon two E minus one है ना, एंड प्लस इसमें यहाँ पे सी टू हमारे पास ये रहेगा, ये आएगा ई की power x minus one upon e minus one. तो सुन यार ये हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा, इस Integral Equation का सॉल्यूशन आएगा। तो इस तरह से हम इसको यहाँ पे कर सकते हैं। सुन यार ये क्वेश्चन कमेंट बॉक्स के लिए उसको सॉल्व करने में आपको कितने सेकंड्स लगे, प्लीज कमेंट करके जरूर बताइए। इस टाइप के और भी वीडियोस आप Integral Equation के देखना चाह रहे हैं, पूरी की पूरी प्लेलिस्ट आपको यहाँ जाके मिल जाएगी। इसमें मैंने एक वन शॉट सीरीज स्टार्ट करी जो कि मेरा छोटा वाला यूट्यूब चैनल है, जहां पर मैं पूरे टॉपिक वाइज हर चीज को मैं एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूँ और ग्रुप थ्योरी पे ये सीरीज है। अब यहाँ जाके मेरी वीडियोस को देख सकते हैं। अगर आप iit jam, GATE या csir-net exam की तैयारी कर रहे हैं, अपने क्वेश्चन को बेहतर तरीके से आप प्रैक्टिस करना चाह रहे हैं, तो ये कॉम्बैट सीरीज की बुक है, इसको आप बाय कर सकते हैं। इसका Buy Link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, bye bye.